नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. दिनांक 5 जनवरी दिन शुक्रवार, आपके लिए यह दिन क्या सौगात लेकर आ रहा है, इस दिन को अपने लिए कितना फेवर में किया जा सकता है, आप शुक्रवार के दिन कितना कुछ प्राप्त करेंगे। शुक्रवार का दिन खास तौर पर जब चंद्रमा तुला राशि में आ गया हो और नक्षत्र भी आज मंगलदेव का है, तो ऐसी स्थिति की सारी जानकारियों को लेकर के उपस्थित हूं। लेकिन आपको बता दें कि अभी आप हमसे वर्तमान समय में गाजियाबाद मिल सकते हैं 15 तारीख तक, और 16 से हम रहेंगे आप लोगों के साथ गोरखपुर में। 16-17 गोरखपुर, 18-19 पटना, 20-21 रांची और फिर रायपुर, नागपुर आदि शहर कवर करने जा रहे हैं। Appointment चल रहा है, आप लोग देर मत करिएगा, तुरंत बुकिंग करा लीजिएगा। आइए अब शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा की।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सर्वप्रथम जानते हैं आज का पंचांग। पौष माह कृष्ण पक्ष नवमी तिथि है आज। चंद्रमा तुला राशि में, नक्षत्र रहेगा चित्रा, यह मंगल का नक्षत्र है। मंगल वर्तमान समय में धनु राशि में चल रहे हैं, तो आज का खेल मंगल और सूर्य के नाम, क्योंकि दोनों एक ही राशियों में रहते हैं। वर्तमान समय में मंगल सूर्य की युति चल रही है, तो आज इन दोनों का खेल चलेगा आप लोग के जीवन में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। अच्छा, योग जान लीजिए, सुकर्मा योग रहेगा। तदनुसार दिनांक 5 जनवरी दिन शुक्रवार, शुक्रवार को राहु काल का समय सुबह 10:30 से 12 और गुलिक काल सुबह 7:30 से 9। राहु काल नए और शुभ कामों के लिए बिल्कुल परहेज किया जाता है, लेकिन गुलिक काल में आप कोई भी नया और शुभ काम कर सकते हैं। हर काम आपके बन जाते हैं, शुभता आपको अवश्य प्राप्त होती है। आइए आगे बढ़ेंगे और अब शुरुआत करेंगे आज के पूरे दिन के हाल की, अर्थात आज की भविष्यवाणी।
मेष राशि, सातवें में चंद्रमा का प्रभाव आ गया भैया और सप्तम भाव में राशि है तुला, तो शुक्र हो गए जागृत, शुक्र जागृत हुए। तुला में नक्षत्र है चित्रा, तो मंगल हो गए जागृत और मंगल है आपकी राशि का स्वामी। तो दिन तो आज आपका अच्छा बीतेगा, चिंता की आवश्यकता नहीं है। आप शिक्षा के क्षेत्र में आज झंडे गाड़ेंगे, आज कुछ बहुत बढ़िया और बहुत अच्छा होगा। व्यापार के लिए आज आपको संघर्ष थोड़ा सा बढ़ता हुआ दिखाई देगा। बिजनेस में आज उतार चढ़ाव भी हो सकता है, कोई आपके विरुद्ध षड्यंत्र भी हो सकता है, पैसा कहीं ब्लॉक भी हो सकता है। लेकिन अगर प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं तो यात्रा से आज विशेष लाभ मिलेगा। यात्रा में आपको आज कुछ खास फायदा होने जा रहा है। यात्रा की चिंता कदापि त्याग दीजिएगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अनुकूलता अपने आप देगा। प्राइवेट सेक्टर में चिंताओं से मुक्ति मिलेगी, अवसर अच्छे मिलेंगे और मुख्य लाभ आज कार्य क्षेत्र में होगा। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए कोई नई स्कीम आज आ सकती है, अप्रत्याशित सफलता और शुभता मिलेगी। दाम्पत्य जीवन देखा जाए तो पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा है, एक दूसरे को सपोर्ट बहुत बढ़िया से करेंगे। दाम्पत्य जीवन आज लाभ के अवसर देगा। लव लाइफ थोड़ा सा मुश्किल दे रहा है। आज लव लाइफ में रिस्क मत लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि आपके लिए कुछ परेशानियों का कारण बन जाए। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन मेष राशि वालों के लिए जुकाम खांसी के साथ साथ नेत्र दोष भी आज दिखाई देता है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि मेष है? प्रयोग के तौर पर आज कुछ पौधों को जल दे दें अपने हाथों से। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। वृषभ राशि, आ गए चंद्रमा छठे भाव में, बड़ा उतार चढ़ाव महसूस करेंगे, पढ़ाई बिल्कुल भी नहीं होगी। आज कोई षड्यंत्र आपके विरुद्ध हो रहा है, शिक्षा तो प्रभावित होने से ही है। व्यापार अनुकूल है, बिजनेस में कोई चिंता की आवश्यकता नहीं, तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, अवसर अच्छे मिल रहे हैं, लाभ हर कदम पर होगा। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए कुछ नई शुरुआत की आवश्यकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नई शुरुआत दे रहा है। सरकारी क्षेत्र मुश्किल पैदा कर रहा है, लेकिन आपके अनुसार कदम बढ़ सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर में आपको चिंता नहीं करना है। दाम्पत्य जीवन अनुकूल है, अवसर भी मिलेगा, मुश्किलों का हल भी निकलेगा। लव लाइफ थोड़ा सा आपको कष्ट देगा। लव लाइफ को लेकर के सजगता अनिवार्य है।
आज का दिन वृषभ राशि वालों को इधर-उधर से कुछ खबरें मिल सकती हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज डाइजेशन की दिक्कत रहेगी, आपको थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है, कुछ परेशानियां बढ़ सकती हैं। और वृषभ राशि वालों को आज उपाय के तौर पर शिवलिंग पर शहद से अभिषेक कर दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए गुलाबी, भाग्य प्रतिशत 55। मिथुन राशि, चंद्रमा आ गए पंचम भाव में और ये समय आपके लिए बेहतर साबित होगा। परेशान मत होइएगा, कुछ अच्छा हो रहा है। पढ़ाई के लिए आज जैसा विचार आपने किया है परिणाम भी उसी के अनुकूल आपको मिल जाएगा। शिक्षा आपको बिल्कुल आज सकारात्मक परिणाम के साथ है। व्यापार में रिस्क लेंगे, उसका सकारात्मक परिणाम मिलेगा। धन का लाभ आज हो रहा है। बिजनेस आपके लिए नए रास्ते खोलेगा। प्राइवेट सेक्टर जैसा विचार हुआ है उसी के हिसाब से आपको लाभ भी हो रहा है। सरकारी क्षेत्र में सुधार अपने आप होगा। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए जबरदस्त अनुकूलता दिखाएगा। दाम्पत्य जीवन परेशान कर रहा है, पति पत्नी के बीच तालमेल की कमी है, इधर उधर की चीज़ों से आपको कुछ परेशानियां मिल सकती हैं। लव लाइफ खूब शुभ है, लव लाइफ में आपको चिंता की आवश्यकता नहीं है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन आंख की समस्या, पेट की समस्या और डाइजेशन की दिक्कत देगा। क्या उपाय करना है? ओम दुम दुर्गायै नमः 11 बार इसका जाप कर लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत 56। कर्क राशि, जबरदस्त दिन है आज, बहुत मजेदार रहेगा, आलीशान आज का दिन आपका दिन, छप्पर फाड़ राशि है आज आपकी। भैया बाबू करेजा गदगद हो जा आज तो भैया, जौन जौन सोचे हो बा उस ज्यादा मिलेगा बा। पूछा काहे? नक्षत्र स्वामी आपका योग कारक है। पढ़ाई गजब की होगी, शिक्षा में कोई दिक्कत नहीं। व्यापार में आज कुछ ऐसा हो जाएगा जो आपने कभी कल्पना भी नहीं किया था। बहुत बड़ा जैकपॉट लगेगा आज। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नया करवा रहा है।
अवसर अच्छे मिल रहे हैं। आज का दिन धन की स्थिति सुदृढ़ करता है। सरकारी क्षेत्र में कुछ इधर उधर की चीज़ों से आपको परेशानी उठानी पड़ सकती है। गवर्नमेंट सेक्टर को तरजीह देने की आवश्यकता है। दाम्पत्य जीवन अनुकूल रहेगा। पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल बहुत अनुकूल है। सकारात्मक परिणाम मिल रहा है। लव लाइफ को लेकर के थोड़ा सा इधर उधर की चीज़ें आपको परेशान करेंगी, जिन पर आपको फोकस करने की आवश्यकता है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन पेट की समस्या, आंखों की दिक्कत और किडनी की दिक्कत देता है। क्या उपाय करना है? आज प्रयोग के तौर पर किसी ज़रूरतमंद को अपने द्वारा खाने पीने की वस्तु देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए नीला, भाग्य प्रतिशत चौवन, फिफ्टी फोर। चर्चा करेंगे अब हम सिंह राशि की। चंद्रमा तृतीय भाव में है। पढ़ाई के लिए आज बहुत शुभ सोच और विचार कदम बढ़ेगा। शिक्षा बहुत अच्छी है, अनुकूलता आपके हिसाब से है, आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। व्यापार अनुकूल है, बिजनेस के में भी आप कुछ अच्छा सोच कर आगे बढ़ रहे हैं और उसी के हिसाब से आपको परिणाम मिल रहा है। प्राइवेट सेक्टर में आज कुछ इधर उधर की चीज़ें परेशान कर सकती हैं, आपको सोचना, समझना और फिर कदम बढ़ाना है। सरकारी क्षेत्र तनाव दे रहा है, लेकिन आप अगर विचार अच्छा कर लेंगे तो आपको ज़्यादा उलझने की ज़रूरत नहीं है। दाम्पत्य जीवन बेहद सकारात्मक है, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, सपोर्ट बहुत अच्छा रहेगा, चिंता नहीं करिए। लव लाइफ कुछ मुश्किलों में आपको डाल सकता है, ध्यान देकर कदम बढ़ाएं। स्वास्थ्य के मामले में लीवर की प्रॉब्लम, आंखों की समस्या और पेट की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना है आज सिंह राशि वालों को? माँ दुर्गा को प्रणाम करके आज अपने मस्तक पर लाल चंदन से तिलक कर दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए केसरिया, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। कन्या राशि, द्वितीय भाव में आज चंद्रमा का प्रभाव है। पढ़ाई के लिए बहुत मन लगाना पड़ेगा और मन को ऐसे लगाम दे करके पकड़ना पड़ेगा। मन भागेगा, आप उसको पकड़ लीजिएगा, पकड़ लेंगे तो बस <laughs> संभल जाएगा। शिक्षा में कोई चिंता की जरूरत नहीं है। व्यापार थोड़ा सा टफ है, बिजनेस को लेकर सजग रहिए। बिजनेस का क्षेत्र आपके लिए इधर उधर से उलझा सकता है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ नया सोच, नया विचार बढ़ा रहा है। सरकारी क्षेत्र को सावधानी पूर्वक कदम बढ़ाएं, गवर्नमेंट सेक्टर में सावधानी रखें, कुछ तनाव बढ़ सकता है। दाम्पत्य जीवन अनुकूल है, पत्नी और बच्चों का सानिध्य प्राप्त हो रहा है, सपोर्ट बहुत अच्छा मिलेगा।
लव लाइफ बेहद सकारात्मक और अनुकूल परिणाम देने वाला है। चिंताओं से बाहर निकलेंगे। स्वास्थ्य के मामले में पेट की समस्या, लीवर की प्रॉब्लम और आंखों की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? ओम गं गणपतये नमः। भगवान गणेश की इस मंत्र का जाप करें। शुभ रंग आपके लिए बादामी, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। तुला राशि, चंद्रमा आपकी ही राशि में है और द्वितीयेश का नक्षत्र चित्रा है। पढ़ाई बेहद सकारात्मक और संतुलन में है। शिक्षा की चिंता छोड़ दीजिए। आप जैसे जैसे चल रहे हैं आप बढ़ते जाइए, चीज़ें सब सकारात्मक होती चली जाएंगी। पढ़ाई बहुत अनुकूल है। व्यापार में ज़बरदस्त उछाल है। बिजनेस में आप तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं, सकारात्मक प्रभाव है, चिंताओं से बाहर। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ मुश्किलें दे रहा है, लेकिन आप उसमें काबू पा जाएंगे। प्राइवेट सेक्टर में आपको सकारात्मक परिणाम प्राप्त होगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति बहुत अनुकूल स्थिति में चल रही है। गवर्नमेंट सेक्टर को आप संभाल कर लेके गए और बस चलते जाइए। दाम्पत्य जीवन परिणाम अच्छा दे रहा है। पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा रहेगा, सपोर्ट बहुत अच्छा मिलेगा। लव लाइफ कई तरह से आपको परेशान कर सकता है, ध्यान देने की ज़रूरत है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन तुला राशि जुकाम खांसी के साथ साथ माइग्रेन बहुत तेज़ी से दर्द बढ़ाएगा। आज कुछ न्यूरो प्रॉब्लम वाले बच्चों को ध्यान देने की ज़रूरत है। मंगल का नक्षत्र है और मंगल बैठे हैं सूर्य के साथ, तो बस आगाह कर दिया। उपाय क्या करना है? प्रयोग के तौर पर तुला राशि आटा और चीनी किसी पौधे के नीचे चींटियों आदि के लिए डाल दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आज सफ़ेद, भाग्य प्रतिशत सत्तावन, फिफ्टी सेवन। वृश्चिक राशि, नक्षत्र आपका चित्रा। पढ़ाई की बिल्कुल भी चिंता मत करिएगा, सब कुछ आपके हिसाब से चल रहा है। पढ़ाई अनुकूल है, लाभ होगा, शिक्षा बहुत अच्छी है। मुश्किलों से बाहर निकलेंगे। व्यापार की स्थिति थोड़ी सी उतार चढ़ाव से युक्त है। बिजनेस में आपको सावधानी बरतने की आवश्यकता है। बिजनेस में चीज़ें बिगड़ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूलता दिखा रहा है, हर कदम पर आपको लाभ मिलेगा। सरकारी क्षेत्र की स्थिति परेशानी का कारण बन सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर कहीं से भी आपके लिए अनुकूल नहीं है।
परेशान हो सकते हैं। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी का सानिध्य प्राप्त होगा, सपोर्ट बहुत अच्छा मिलेगा। लव लाइफ टफ सिचुएशन में है, सावधानी बरतें। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन वृश्चिक राशि वालों को पेट, आंख और लीवर की दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है? आज प्रयोग के तौर पर गेहूं और गुड़ गौ माता को खिला दें। गौ माता ना मिले तो आप अपनी इच्छा से किसी को भोजन का दान कर दीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए बैगनी और भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। धनु राशि, चंद्रमा आज एकादश भाव में विराजमान हुए। पढ़ाई के लिए बहुत संतुलन वाली स्थिति आ रही है। शिक्षा में आपको बिल्कुल भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। व्यापार बहुत अनुकूल है, बिजनेस में अवसर अच्छे मिल रहे हैं, आपके हिसाब से कदम बढ़ रहा है। प्राइवेट सेक्टर आपको कुछ अलग जोन में लेके जाएगा। प्राइवेट सेक्टर में आप कुछ अलग तरह से प्राप्त करेंगे। सरकारी क्षेत्र सुधर जाएगा, गवर्नमेंट सेक्टर में अवसर अच्छे मिलेंगे। दाम्पत्य जीवन बेहद सकारात्मक परिणाम दे रहा है। लव लाइफ को लेकर के जितना सजगता है उतना अनिवार्य है। लव लाइफ में चीज़ें बेहद संतुलित और शुभ है। स्वास्थ्य के मामले में अवसर अच्छे मिलेंगे, स्वस्थ महसूस करेंगे। क्या उपाय करना है? गुलाब जल और गंगा जल लेकर अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिए। शुभ रंग आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। मकर राशि, दशमस्थ चंद्रमा, दसम भाव में चंद्रमा है तुला राशि में। पढ़ाई अनुकूल करनी पड़ेगी, शिक्षा है नहीं बढ़िया, आज मन ही नहीं लग रहा है तो करेंगे क्या। व्यापार अनुकूलता के साथ है, बिजनेस में तो बहुत चीज़ें सकारात्मक हैं, अच्छी तरह से आगे बढ़ रही हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ बड़ा लाभ दे रहा है, शुभ स्थिति है। सरकारी क्षेत्र को साधने का प्रयास करें, गवर्नमेंट सेक्टर आपको साध कर आगे बढ़ना होगा। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा है, एक दूसरे को सपोर्ट करना होगा।
लव लाइफ में कुछ चीज़ें इधर उधर से आपको परेशान करेंगी। स्वास्थ्य के मामले में आंखों की समस्या, पेट की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? अपने कंठ पर शहद का तिलक लगा लीजिएगा। शुभ रंग आपके लिए आसमानी, भाग्य प्रतिशत 55। आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं कुंभ राशि का आज का दिन कैसा बीतेगा। दिनांक 5 जनवरी। कुंभ राशि वालों के लिए चंद्रमा का प्रभाव कई तरह से मिसमैच होगा। आज आपके व्यक्तित्व की तुलना में चीजें बिगड़ रही हैं। भाग्य स्थान पर चंद्रमा है, मंगल नक्षत्र स्वामी चित्रा, मतलब नक्षत्र चित्रा है स्वामी मंगल, और मंगल और आपकी राशि स्वामी कुंभ के शनि में आपस में शत्रु भाव है। तो आप कुछ सोचेंगे, आत्मा कुछ सोचेगी, चीजें बिगड़ सकती हैं। पढ़ाई नहीं हो पाएगी आज, शिक्षा में बहुत उतार चढ़ाव है। व्यापार अनुकूल है, बिजनेस में कोई चिंता की आवश्यकता नहीं है। प्राइवेट सेक्टर में आज रिस्क लेना होगा और आप लाभ प्राप्त करेंगे। सरकारी क्षेत्र इधर-उधर की बातों से आपको उलझा सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर में बहुत कुछ वैसा नहीं जैसा आपने सोचा है। दाम्पत्य जीवन बेहतरीन है, पति पत्नी के बीच तो आज तालमेल बैठ ही जाएगा, इसमें दिक्कत नहीं है। लव लाइफ को लेकर थोड़ा सा कदम बढ़ाइएगा। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन पेट की समस्या, आंख की समस्या और किडनी की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना है? आज कुंभ राशि वालों को उपाय के तौर पर अपने हाथों से किसी जरूरतमंद को कुछ खाने पीने की वस्तु देना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए लाल, भाग्य प्रतिशत 57। अंतिम राशि मीन। अष्टम से चंद्रमा संचालित हो रहे हैं। कहिए अष्टम को चंद्रमा संचालित कर रहे हैं। पढ़ाई तो अच्छी चली रही है, शिक्षा में कहीं कोई चिंता की आवश्यकता नहीं है। व्यापार बेहद सकारात्मक है, तह तक जाएगा, बिजनेस बहुत अनुकूल रहेगा, आपके लिए अनुकूलता दे रहा है। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के सजग रहने की आवश्यकता है।
सरकारी क्षेत्र को साधने का प्रयास करिए, गवर्नमेंट सेक्टर को साध कर कदम बढ़ाइए। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पत्नी और बच्चों के बीच तालमेल बिठाने का प्रयास सफल होगा। लव लाइफ गजब का चल रहा है, टफ सिचुएशन से बाहर निकलेंगे। स्वास्थ्य के मामले में पेट, आंख और दांत की समस्या हो सकती है। उपाय क्या करना चाहिए? भगवान विष्णु का ध्यान करके ओम विष्णवे नमः का ग्यारह बार जाप करिए। शुभ रंग आपके लिए आज लाल, भाग्य प्रतिशत छप्पन। आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज की दिनांक पांच जनवरी की सक्सेस की। तो चित्रा नक्षत्र है आज। अनामिका उंगली में सरसों का तेल लगाकर कंठ को छुएं और ओम अंग ओम अंग ओम अंग तीन बार इसका जाप कर लीजिए। दिन को बेहतर ढंग से चिल एंजॉय करिए, <laughs> चिंता नहीं। चर्चा आज के भाग्याक्षर का। मेष, झ अक्षर, वृषभ, का, मिथुन, द अक्षर, कर्क, मा, सिंह, य अक्षर, कन्या, छोटा अ, तुला, ज अक्षर, वृश्चिक, फ, धनु, ग अक्षर, मकर, थ, कुंभ, च अक्षर, मीन, हा। ये शुभ भाग्याक्षर होते हैं जिन्हें अपनी मून साइन के अकॉर्डिंग लिखकर अपने पास रखना होता है। आगे बढ़ेंगे और अब चलते चलते आज का आयुष्मान भव है। दिनांक 5 जनवरी को जन्म पाए लोगों को जन्मदिन की हार्दिक शुभकामनाएं। उपाय रहेगा, गौशाला में काले तिल का दान कराएं। छोटा बच्चा है तो माता-पिता उसकी जगह पे दान कर सकते हैं। दो बच्चों को शिक्षा में मदद करें और एक माला गायत्री मंत्र का जाप अवश्य करें। जिनकी आज 5 जनवरी को मैरिज एनिवर्सरी है, ऐसे लोग किसी कन्या के विवाह में मदद का संकल्प लें, रुद्राभिषेक करवाएं और किसी जरूरतमंद को भरपेट भोजन करा दें। भगवान ने और आपको सक्षम किया हो तो आज कंबल का दान जरूर करें। शुक्रिया हमारी तरफ से आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद हमसे जुड़े रहने के लिए, खूब आगे बढ़ने के लिए। अनुमति दीजिएगा, अपना ख्याल रखें। मुलाकात कर सकते हैं 15 जनवरी तक गाजियाबाद में और उसके बाद गोरखपुर, पटना, रांची, नागपुर, रायपुर। Appointment चल रहा है, समय ले लीजिए। धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।